नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इसरो के सूर्य मिशन aditya L1 ने सफलतापूर्वक भरी उड़ान। kk pathak ने सभी डीईओ को दिया नया निर्देश। kk pathak के तरफ से टीचरों की छुट्टी रद्द करने पर बोले सीएम नीतीश। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर इस दिन आ रहे हैं बिहार। तेजस्वी संग Lalu yadav से मिलने राबड़ी आवास पहुंचे सीएम नीतीश। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। kk pathak ने सभी डीईओ को दिया नया निर्देश। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी के तहत kk pathak की ओर से एक बार फिर एक नया फरमान जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने सभी जिला पदाधिकारियों को एक पत्र लिख यह निर्देश दिया है कि शिक्षा पदाधिकारी और प्रधानाध्यापक रोज शाम चार बजे आपस में संवाद करेंगे। बता दें कि यह संवाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी। मालूम हो कि kk pathak की ओर से इस निर्देश को गंभीरता से लेने की चेतावनी भी दी गई है। इसके अलावा अपर मुख्य सचिव के द्वारा प्रारंभिक स्कूलों और प्लस टू स्कूलों के प्रधानाध्यापकों से चर्चा के बिंदु भी तय कर लिए गए हैं। इसरो के सूर्य मिशन aditya L1 ने सफलतापूर्वक भरी उड़ान। आज सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट में इसरो के द्वारा श्रीहरिकोटा स्पेस सेंटर से भारत के पहले सूर्य मिशन aditya L1 को लॉन्च कर दिया गया। ऐसे में अब यह अंतरिक्ष यान पंद्रह लाख किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद पृथ्वी एवं सूर्य के बीच स्थित लैग्रेंज पॉइंट पर पहुंचेगा और फिर वहीं से सूर्य का अध्ययन करेगा। बता दें कि अपने साथ सात पोलेट लेकर गया है। मालूम हो कि सूर्य के ऑब्जर्वेशन के लिए इसरो द्वारा लॉन्च किया जाने वाला पहले समर्पित भारतीय अंतरिक्ष मिशन को भारतीय वेधशाला P S L V C सत्तावन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मिशन का बजट करीब चार सौ तेईस करोड़ रुपए है और इसका मकसद chromosphere, corona plasma physics, solar flares, coronal loop और कोरोनल तापमान, घनत्व और वेग, कोरोना में मैग्नेटिक फील्ड, टोपोलॉजी, संरचना और उसकी उत्पत्ति का अध्ययन करना है। इस पूरी प्रक्रिया में करीब एक सौ सत्ताईस दिन यानी चार महीने का समय लगेगा। मुजफ्फरपुर की बेटी ने राष्ट्रपति से मिलकर दी अपने अनोखे अभियान की जानकारी। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के कटरा प्रखंड अंतर्गत अम्मा गांव निवासी लेखिका मिस टीन इंडिया दो हज़ार बाईस वैश्विक लैंगिक समानता कार्यकर्ता और संयुक्त राष्ट्र फाउंडेशन अमेरिका की हैट्रिक अवार्डी जानवी ने भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। अपनी इस मुलाकात को लेकर जानवी के द्वारा बताया गया कि राष्ट्रपति के द्वारा उन्हें बोला गया है कि बेटी पढ़ाई के साथ साथ लैंगिक समानता एवं महिला सशक्तिकरण पर जो तुम काम कर रही हो काफी आगे जाओगी। उन्होंने आंख पर सैनिटरी पैड लगाकर लोगों को जागरूक करने वाली फोटो को काफी तारीफ की। साथ ही बोली कि तुम्हारी लैंगिक समानता पर लिखी पुस्तक को मैं जरूर पढ़ूंगी। इसके अलावा राष्ट्रपति के द्वारा जानवी को आश्वासन दिया गया कि किसी भी जरूरत पर तुम खोजना और मेल करना, मैं मदद के लिए तैयार रहूंगी। राष्ट्रपति ने जानवी को एक गिफ्ट बैग भी दिया जिसमें शैक्षणिक सामग्री और चॉकलेट आदि थे।
बिहार शिक्षक भर्ती आंसर की जारी, इस दिन दर्ज कराएं आपत्ति। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में भाग लिया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा का आंसर की जारी कर दिया गया है और साथ ही 5 से 7 सितंबर तक आपत्ति प्रमाणिक स्रोत या साक्ष्य के साथ अपलोड करने के लिए कहा गया है। ऐसे में परीक्षार्थी बीपीएससी की आधिकारिक site H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर इसे चेक कर सकते हैं। मालूम हो कि वेबसाइट के माध्यम से आंसर की को डाउनलोड भी किया जा सकता है। वहीं अगर किसी भी परीक्षार्थी को किसी प्रश्न के उत्तर को लेकर कोई आपत्ति है तो वह 5 सितंबर से लेकर 7 सितंबर के बीच अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। ऑनलाइन मोड में ही परीक्षार्थियों को आपत्ति दर्ज करानी होगी। पटना जू में फिर से शुरू हुई ट्रैकलेस टॉय ट्रेन की सुविधा। बिहार की राजधानी पटना में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान में पिछले एक साल से बंद पड़ी ट्रैकलेस टॉय ट्रेन की दोबारा शुरुआत हो गई है। ऐसे में अब इस ट्रेन का मजा न केवल बच्चे बल्कि बड़े लोग भी ले सकते हैं। अगर हम इसके किराए की बात करें तो बड़े लोगों के लिए टिकट का किराया तीस रुपए तो वहीं बच्चों के लिए बीस रुपए निर्धारित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ट्रेन में एक बार साठ लोग बैठ सकते हैं। मालूम हो कि इस ट्रैकलेस ट्रेन की शुरुआत वर्ष 2019 में हुई थी और इसकी जिम्मेदारी private company Prakash amusement ride and infrastructure private limited को मिली थी। लेकिन जनवरी 2022 में ट्रेन संचालक की ओर से रेंट न चुकाने की वजह से जू प्रशासन की ओर से इसे बंद कर दिया गया था, जिसके बाद फिर पैसे भुगतान किए जाने के बाद एक बार फिर दोबारा ट्रेन जून 2022 में चली, लेकिन कुछ खराबी हो जाने के कारण इसे दोबारा बंद कर दिया गया, जिसके बाद अब यह ट्रेन एक साल बाद फिर से शुरू हो रही है। एसटीईटी अभ्यर्थियों को अधिकतम उम्र सीमा में मिली छूट। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से स्टेट अभ्यर्थियों को अधिकतम उम्र सीमा में चार साल की बड़ी राहत दे दी गई है। बता दें कि बीएसईबी की ओर से यह घोषणा पटना हाईकोर्ट के आदेश के बाद की गई है। मालूम हो कि इस संबंध में पूर्व एमएलसी प्रत्याशी आनंद पुष्कर के द्वारा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष से मुलाकात की गई थी और उनसे आग्रह भी किया गया था। इसको लेकर बीएसईबी के द्वारा आधिकारिक सूचना जारी कर दी गई है, जिसमें कहा गया है कि पटना उच्च न्यायालय द्वारा पारित न्यायाधीश के आलोक में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2023 के पेपर के विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत एवं उर्दू तथा एसटीईटी 2023 के पेपर एक के विषय अंग्रेजी, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, कंप्यूटर साइंस, मैथिली एवं वाणिज्य में सभी कोटि के प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को निर्धारित अधिकतम आयु सीमा में चार वर्ष की छूट दिनांक एक अगस्त 2019 से 1 अगस्त 2023 तक की अवधि में ओवरेज अभ्यर्थियों के लिए देय होगी। kk pathak की तरफ से टीचरों की छुट्टी रद्द करने पर बोले सीएम नीतीश। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा टीचरों की छुट्टी रद्द करने के बाद से बिहार में जमकर विवाद हो रहा है। अब इसी पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा है कि कहां कोई विवाद हो रहा, सभी बस झूठ बोल रहे हैं, सभी लोग पढ़ना चाहते हैं, इसमें बुराई कहाँ है। हम लोग यही चाहते हैं कि सब लोग पढ़ाई करें, इसी को लेकर ये सब चीज हो रहा है, इसमें कहाँ कोई गलत बात है। उन्होंने कहा कि अधिकारी और विभाग समझते हैं, उसके बाद फैसला लेते हैं, इसमें क्या गलत है। हमें आश्चर्य होता है कि इसमें कोई विवाद हो रहा है। हम तो चाहते हैं कि पढ़ाई समय पर होता रहे। हालांकि अगर किसी को कोई शिकायत है तो वो हमसे आकर मिले, हम तो सबका सुनते हैं और सुनते रहेंगे। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर इस दिन आ रहे बिहार। एक बार फिर से बागेश्वर बाबा के नाम से जाने जाने वाले बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने कार्यक्रम को लेकर बिहार आने वाले हैं। बता दें कि इस बार उनका बिहार का दौरा सात दिनों का होने वाला है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार उनका बिहार में कार्यक्रम की शुरुआत उनतीस सितंबर से होने वाली है, जो कि पाँच अक्टूबर तक चलेगी। उनका यह कार्यक्रम गया में होने वाला है, जिसमें दिव्य दरबार भी आयोजित किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री गया में पितृपक्ष मेले के दौरान श्रीमद भगवत कथा का पाठ करेंगे। मालूम हो कि इससे पहले इनका कार्यक्रम नौबतपुर स्थित तरीत मठ में आयोजित किया गया था, जिसमें एक दिन में उन्हें देखने के लिए 10 लाख लोग पहुंचे थे। ऐसे में यह आशंका जताई जा रही है कि गया में होने वाले कार्यक्रम में भी उनके भक्तों की भारी भीड़ जुटने वाली है। नवोदय विद्यालय छठवीं कक्षा में दाखिले के लिए करेक्शन विंडो खुले। अगर आप भी नवोदय विद्यालय में कक्षा छह में नामांकन लेने के लिए आवेदन कर चुके हैं, लेकिन उसमें अगर कोई गलती हो गई है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा ऑनलाइन फॉर्म में सुधार करने के लिए करेक्शन विंडो खोल दिया गया था। ऐसे में करेक्शन विंडो का लिंक एनवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट navodaya dot G O V dot in पर उपलब्ध है। यहाँ जाकर अभ्यर्थी अपने आवेदन फॉर्म में जेंडर, एरिया, दिव्यांगता व परीक्षा का माध्यम विकल्पों पर संशोधन कर सकते हैं। बता दें कि यह करेक्शन विंडो आज यानी कि दो सितंबर तक ही खुली रहेगी। ऐसे में अभ्यर्थियों के पास ऑनलाइन फॉर्म में सुधार करने का मौका केवल आज तक का है। बिहार में शराब तस्करी के नए नए जुगाड़। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए जुगाड़ का निजात किया जा रहा। ऐसा ही एक जुगाड़ सराय थाना क्षेत्र के सरसई गांव में देखने को मिला है, जहां मद्य निषेध टीम पटना और सराय पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर ऑन ड्यूटी आर्मी लिखा हुआ एक ट्रक से फर्नीचर के सामान के नीचे से 100 कार्टून शराब बरामद किया गया है, जिसकी कीमत 10 लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही इस दौरान पुलिस के द्वारा छह शराब तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी सराय थानाध्यक्ष विधुर कुमार के द्वारा दी गई है। अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले की जांच दायरे में बिहार के 120 संस्थान। देश भर के अल्पसंख्यक समुदाय के छात्रों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति में बड़े स्तर से घोटाला का मामला सामने आया है, जिसमें बिहार के भी 120 संस्थान शामिल है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि बिहार के इन 120 संस्थान में से 25 संस्थान ऐसे हैं जो फर्जी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अल्पसंख्यक समुदाय के छात्रों को यह छात्रवृत्ति केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्रालय की तरफ से दी जाती है। ऐसे में सामने आए इस घोटाले को लेकर सीबीआई की नई दिल्ली स्थित अपराध नियंत्रण इकाई के द्वारा इसकी जांच की शुरुआत कर दी गई है। इसके साथ ही केंद्रीय जांच एजेंसी के द्वारा बिहार सरकार को भी एक पत्र लिखा गया है और कहा गया है कि वह अपने स्तर से भी इस घोटाले की जांच करे, क्योंकि इसमें कई ऐसे छात्रों के नाम भी सामने आए हैं जिनका आवासीय प्रमाण पत्र बिहार का बना था, लेकिन वे असम में पढ़ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस घोटाले को लेकर अब तक की जांच में एक सौ चौवालीस करोड़ तैंतीस लाख रुपए की छात्रवृत्ति की राशि की गबन की बात सामने आ चुकी है।
सम्राट चौधरी का सीएम नीतीश पर प्रहार। बिहार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा आए दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसा जाता है। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा है कि उन्हें जातीय सर्वे की रिपोर्ट जारी करने से किसने रोका है। न तो भाजपा ने रोका है और न ही सुप्रीम कोर्ट ने, तो फिर सर्वे का रिपोर्ट क्यों जारी नहीं कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की सरकार और उनकी पार्टी दोनों नौटंकी कर रही है। आप खुद तो पलटते रहते हैं, अब आप कार्यकर्ताओं से जातीय सर्वे का आंदोलन करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का जो चेहरा है वह अति पिछड़ा विरोधी है। अपने ईबीसी आयोग बनाया लेकिन एक साल से रिपोर्ट जारी नहीं किया। सवर्ण आयोग बनाया लेकिन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर कोई काम नहीं किया। आज जातीय सर्वे कराया लेकिन उसकी रिपोर्ट जारी नहीं करना चाहते। तेजस्वी संग Lalu yadav से मिलने राबड़ी आवास पहुंचे सीएम नीतीश। आज सुबह बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव एक राजकीय समारोह में एक साथ शिरकत करने के बाद वापसी के दौरान राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से भेंट करने राबड़ी आवास पहुंचे। ऐसे में मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस दौरान Lalu yadav और सीएम नीतीश के बीच इंडिया गठबंधन को लेकर बातचीत हुई और साथ ही स्वास्थ्य संबंधी भी कुछ बातचीत हुई। इसके अलावा इन दोनों के बीच यह भी बातचीत हुई कि समन्वय समिति गठन के बाद दोनों पार्टी के नेता किस तरह से काम करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुंबई में इंडिया गठबंधन की हुई दो दिवसीय बैठक में लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार दोनों एक साथ शामिल हुए थे। National institute of open schooling में दसवीं व बारहवीं की परीक्षा तीन अक्टूबर से। National institute of open schooling के द्वारा दसवीं व बारहवीं के छात्रों के लिए परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जिसके तहत अक्टूबर सत्र के लिए परीक्षा तीन अक्टूबर से शुरू होगी, जो कि आठ नवंबर तक चलेगी। बता दें कि रजिस्ट्रेशन करने वाले छात्र आधिकारिक वेबसाइट N I O S dot A C dot in से विस्तृत शेड्यूल डाउनलोड कर सकते हैं। मालूम हो कि रिजल्ट परीक्षा खत्म होने के सात सप्ताह बाद जारी किया जाएगा। परीक्षा देने वाले छात्रों का एडमिट कार्ड वेबसाइट पर जारी किया जाएगा, जिसे अभ्यर्थी लिंक के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं वहीं परीक्षा देने वाले छात्रों की मार्कशीट संबंधित पते पर भेज दी जाएगी। इसके अलावा छात्र ऑनलाइन भी मार्कशीट चेक कर सकेंगे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ नौ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, गोनर शर्मा, रंगीला भान प्रकाश, मोहम्मद फहीम, धनंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, सुशील कुमार मोदी, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, दयानंद कुमार, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, राजकिशोर महतो, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, इसरो के सूर्य मिशन aditya L1 के सफलतापूर्वक उड़ान पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।